हालो दोस्तों आपका योट्यूब चैनल जीओ साइंस में स्वागत है क्लास 12 का फिजिक्स फिर से स्टार्ट किया जा रहा है थोड़ा सा कुछ प्रोग्लम के कारण वीडियो जाना बंद हो गया था प्रन्तों फिर से पुना स्टार्ट किया जा रहा है पता होगा क्लास 12 का फिजिक्स का पेपर जो था चार्ड के टायबू के बारे पढ़ाया गया था कि चार्ड का कितना ம होता है है चार्ज का दो परकार होता है, there are two types of charge, first positive charge, दुसरा negative charge, ध्यान देगा, positive charge का मतलब क्या होता है, negative charge का मतलब क्या होता है, positive charge का मतलब होता है, जिसमें electron का deficiency हो, जिसमें electron का कमी हो, अर्था positive charge कहा जाता है, और जिसमें electron excess हो, electron की संख्या बढ़ता हो, हमेशा वो negative charge कहलाता है, जैसा के सामने निखा हुआ है, positive charge का definition, it is a deficiency of electron as compared to the photon, electron का कमी होना, अर्था अर्था एक positive charge का ही काम होता है, negative charge का definition है, it is a excess of electron as compared to the photon, इसका मतलब हुआ, कि electron की संख्या बढ़ेगा, तो हमेशा कहलाएगा negative charge, जब electron की संख्या घटेगा, तो हमेशा कहलाएगा negative charge, आगे धियान दीजिएगा, electronic charge का मतलब होता है, सबसे छोटा charge, 1.6 disk per minus 11 gram होता है, कोई पूछेगा, कि बताएगे सबसे smallest electronic charge का मान कितना होता है, तो 1.6 disk per minus 11 gram, उसके बाद charge of electron, electron पर charge का मान होता है, 1.6 disk per minus 11 gram, पूट्रोन पर charge होता है, 1.6 disk per minus 11 gram, प्रन्तों ये दोनों में फर्क है, एक पर minus charge, एक पर plus charge होता है, इसका magnitude सेम होता है, प्रन्तों इसका sign अलग-अलग होता है, यहाँ पर कुछ importance दिखाया गया है, कि जब सेम charge रहेगा, तो कौन सा property लागो होगा, जो opposite charge रहेगा, तो उसका function क्या होगा, जब सेम charge रहेगा, तो एक दुसरे के बीच, रिपेल करता है, अर्थात, जब positive और positive sign रहेगा, उसका property हमेशा repel to each other होगा, जब negative और negative charge रहेगा, तो हमेशा उसका भी property repel to each other होगा, इसका मतलब एक दुसरे के बीच में, बिकर्शन होना, पोजेटिव और नगेटिव रहेगा, तो हमेशा एक दुसरे के बीच में, attraction होता है, attraction होता है, इन चीजों को ध्यान में रखते हुए, ध्यान देना, कि positive positive एक दुसरे को repel करता है, अर्थात, same charge repel to each other, आगे चलते हैं, ध्यान देना, चार्ज का प्रपटी भी होगा, बहुत important चीज है, चार्ज का प्रपटी क्या क्या होता है, चार्ज किस-किस फॉर्म वे होगा, आगे बताया जा रहा है, आगे ध्यान से, नोट्स भी करते चलेगा, चार्ज का प्रपटी, प्रपटी ऑफ चार्ज, ध्यान देजएगा, चार्ज का प्रपटी क्या क्या होगा, प्रपटी होगा, सेम चार्ज, रिपेल टू, इच अधर, बाट, अपोरिट चार्ज, अट्रैक्ट टू, इच अधर, फर्स्ट प्रपटी क्या होगा, कि सेम चार्ज रहेगा, तो रिपेल करेगा, बाट अपोजिट चार्ज होगा, तो अट्रैक्ट करेगा, वही ची लिखा हुआ है, सेम चार्ज, रिपेल टू, इच अधर, बाट अपोजिट चार्ज, अट्रैक्ट टू, इच अधर, आगे ध्याद में न, चार्ज इच, क्वान्टाइज, इन दे नेचर, इसका मतलब क्या होता है, हमेशा चार्ज का जो फॉर्म होता है, ओ, क्यू बराबर एनी के फंक्शन में होता है, अर्थार, सबसे छोटा चार्ज, वान पॉइंट सिक दिसके पाउर, माइनस उनाइस, इसको लाँ, इससे छोटा कहने का मतलब होगा, कि चार्ज का जो फॉर्म होगा, क्वान पॉइंट इसन इन नेचर का मतलब, हमेशा जो भी चार्ज होगा, और टो इके फंक्शन मोगा, ठीरी इके फंक्शन मोगा, 4E का होगा 1E का होगा कभी भी charge का function 1.3E नहीं होगा 1.7E नहीं होगा 2.3E नहीं होगा इसका मतलब decimal ना fraction होगा और नहीं decimal form में होगा ही नहीं charge आगे का third point charge is additive in nature हमेशा charge को जूड़ा जाता है क्योंके scalar form होता है third के बाद fourth बोलेगे charge is conserved in the isolated system कहने का तत्पर्जवा चार्ज हमेशा यहां पाच्मा रेश चार्ज ध्यान देगा यहां तक प्रफट्टी को नोट किया जाए आगे बताया जा रहा है इसको नोट कर से लिए on the class कि समयना है पाच्मा प्रफट्टी आपको बताया जा रहा है पाच्मा प्रफट्टी होगा रेश चार्ज प्रोदूस्ट अलेक्टिक फिल्ड शर्ज इन इन वंक वलस्टी प्रोदूस्ट प्रोदूस्ट बोद्ट अलेक्टिक फिल्ड फ ख्रास्ट्टिक फिल्ड शिट्ट्स magnetic field but charging accelerating produced electric field magnetic field and radiation energy ध्यान दिगा बहुत important जिए पास्मा प्रपटी जब कोई charge particle rest में होगा तो electric field produce करता है जब कोई charge particle uniform velocity के साथ मुख करेगा तो electric field और magnetic field दोनों होगा electric field का symbol होता है E ध्यान देना और magnetic field का symbol होता है B but लेकिन charging accelerating जब charge accelerate कर रहा होगा तो हमेशा electric field भी produce करेगा magnetic field भी होगा और radiation energy भी होगा छटा प्रपट्टी क्या होगा यहाँ ध्यान देना है charge is neither create but charge is only transfer ध्यान देका लिखा हुआ charge is neither create nor be destroyed but charge is only transfer ना charge को create के आता है और नहीं charge को destroyed के आता है अर्था charge को ना बनाया आता है और नहीं बिनास के आता है charge को only for one body to another body transfer के आता है ध्यान दना ये छटा प्रपट्टी था इच्छेओ प्रपट्टी को अराम से ध्यान से नोड कर चलेंगे क्योंकि प्रपट्टी बहुत important है board के लिए भी आगर exam के लिए इस पर आने वाला वीडियो में question भी करवाया जागा जो objective type का होगा वीडियो में बने रने के लिए आपका दीन मंगल में